इस वीडियो हम देखेंगे एक इंपोर्टेंट फॉर्मूला जिसके बीस्ट पर बहुत सारी कोशिंस को सॉल्ब करें डिर्कली ओके जैसे आप देख रहा होगा फर्मूला यहां पर अगर यह आपके यहां पर जो धीटा है घ्र Kerry अगर इस तरह के से कोई सीरीज आपकी बनती है साइन की सीरीज और इनकी एंगल्स यह अगर वह अगर बिसको इसको आप स्लूब करने की डिर्कली इस फॉर्मूले के यूज कर सकते हैं sin n delta upon 2, delta आपका common difference हो गया, upon 2, sin delta upon 2, sin of first angle plus last angle upon 2, ठीके, इस formula का use आप कर सकते हैं, अगर यह किये से कर cost के साथ आजाए, कॉस थीटा प्लस कॉस थीटा प्लस डेल्टा जो ओन ठीक है और लास्ट मा आपका गया कॉस थीटा प्लस एन माइनस वन इंटू डेल्टा इस तरह की से बन गी आपका सीरीज तो इसका हम लिख सकते हैं साइन एंड डेल्टा अपॉन टू अपॉन साइन डेल्टा अपॉन टू और साथ मा अपका यहाँ पर जाएगा सॉस और साइनधल रस्ट औ एंगल फास्ट एंगल प्लस लास्ट एंगल ऑब इस फोर्म užली को आपने दिमाग मेरखने है अब इस ते लिटे ए प्रॉल्म इस भी कोम्ट है आपका है कॉस टू अपर देखें हम तो यहां पर देख रहें एपि में हैं यहां पर कॉस है सारे और यह एंगल जो है अगर यह पी में है तो डारी की फॉर्मुला लगा दिया हमने तो टेल कितना हो जाएगा आपका कॉमण डिफरेंस जुए आपका है यहा ना डल अपॉन 2 विल भी वर्ट डल अपॉन 2 हो जाएगा आपका 5 by 7 ठीक है अब यहां से आम देश फॉर्मॉले का यूज करने हैं तो इसका सीधे फॉर्मॉले में लगा जाएगा साइन एन डव अपॉन 2 यहां पर कितने टमस हैं तो थ्री डल app on 2 मींज 5 by 7 ओके अपॉन यहां पर जाएगा साइन डल app on2 यहां पर में कितना यहां पर का 8pi upon 7 का आदा upon 2 करेंगे कितना जाएगा 8pi upon 7 तो 4pi upon 7 हो जाएगा इसका आदा ठीक है अब यहां पर आपका identity बिणाने के लिए 2 की जाब रहता है पहले में तो 2 से divide और multiply कीजिए upon 2 ठीक है लिख दीजिए तो यहां से आपका क्या हो जाएगा 2sin a cos b का फर्मुला आपका बन चुक है 2sin a cos b क्या होता वही sin a plus b इन दोनुका sum तो कितना हो 7pi upon 7 that means pi ठीक है और उसके बाद आजगा आपका plus sin a minus b तो इन दोनुका difference कितना हो जाएगा आपका 3pi minus 4pi minus pi by 7 तो sin minus pi by 7 आपका minus आप बहार लिख सकते थे जल्दी में ठीक है तो यह आपका कितना आगया 2sin pi by 7 तो इसको आपने solve किया sin pi की value कितनी हो जाएगा आपकी 0 ठीक है और यह आपका जाएगा sin minus theta is minus sin theta minus sin pi by 7 ठीक है और यह आपका जो नीचे में 2sin वाला है इसको दोनों में distribute कर देंगे आप 2sin pi by 7 और यहाँ भी आपका 2sin pi by 7 distribute कर दिया तो आपका कितना जाएगा 0 minus 1 by 2 यह पूरा-पूरा cancel हो गया that means what is your result minus 1 by 2 तो इस तरह के सा आपने exam में देखना है कि इस तरह की अगर series बन रही है angles जो हैं यहाँ पर cause ya sign में और इनके जो angles हैं AP में तो आपने इस चीज का use करना है so thank you for watching the video